इस वक्त के एक बड़ी ख़वर आप सभी दर्शकों को बता दें जो यूपी के पंदरा से अधिक अग्यात लोगों पर मुगदमा दर्श हुआ है लोगों के उपर आग्यात में मुगदमा दर्श किया गया है जहां एक तरब देश के पधान मंत्री ने ये लागडाउन किया था कि देश की भलाई के लिए ही किया था कि कोरोना जिसे वारस को जिसकी चेन को तोड़ा जा सके वही इस तरह का मामला आने पर पुलिस ने इस तरह का सक्त अक्षन लेते हुए 15 से अधिक लोगों के पर आग्यात मुकर्दमें दर्श किये इस मामले में किसे प्रथासनी कमलेस आपके बात हुई है जी बिलकुल इप रिशिया थाना परभारी से हमारी बात कुली है क्या बताया उन्हяет जब आपने बात कलने कोश्च कि तो तो बड़ी खबर कही जाएगी इस वक्त की जो आप सभी दर्शकों को यूपी के जनपत बहराई से बता रहे हैं जहां लागडाउन का उलंगन करने वालों के खिलाफ कारवाई हुई है 15 से अधिक का ग्यात लोगों पर मुकतमा दर्ज हुआ है मस्जिद में भीड जुटा कर 15 से अधिक लोगों ने नमाज पढ़ी थी शासन के आदेश का उलंगन करने वालों के विरुद्ध पुलिस ने एक्षन लिया है मस्जिद के काजि सहीद सभी नमाजियों के विरुद्ध पुलिस ने मुकतमा दर्ज किया है तो एक बार फिर से आपको बता देए मामला जनपत बहराईट के रिसिया नगर पंचायत के आजाद नगर में इस सित जामा मस्जिद का बता जा रहा है